जिन लोगों को, जो लोग ऑब्वियसली हमें फॉलो करते हैं, और ऑब्वियसली क्योंकि अब इसके 24 घंटे से ज़्यादा हो गए हैं, और मैं पहले आपको मुबारकबाद दूंगा कि आपकी जो डिबेट हुई उसका शुरू में वाकई नहीं पता चलता था मुझे, क्योंकि हम, मैं ये समझता हूँ कि हो सकता है हम बायस हों तो हमें लगता है हमारा बंदा जीत गया, हमारा बंदा जीत गया। मैं जीत हार के चक्कर में नहीं पड़ूंगा, लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि अभी तक मैंने जितना फीडबैक देखा है उनके कैसर साहब के चैनल पे भी और आपके अपने चैनल पे भी, और मेरी हमने जो पोस्ट रिव्यू किया था उसके ऊपर भी, मुझे तो बड़ा अच्छा फीडबैक नज़र आ रहा है कि लोग आपकी जो आपकी ये जो आदत है कि आप डिटेल में घुस के, वो कहते हैं ना मिज कुट देना, वो जो आप किसी भी टॉपिक की डिटेल में जाके, क्योंकि ऑब्वियसली मैंने अक्सर कहा हुआ है कि हम, मैं अपनी बात करूंगा, हमसे मुराद मैं, कि कोई एक्सपर्ट नहीं है, ना बायोलॉजिस्ट हैं, ना फिजिसिस्ट हैं, ना एस्ट्रोफिजिसिस्ट हैं, तो हम एक सरफेस लेवल की कॉन्सेप्चुअल बात करते हैं rather than going into the detail. यानी अगर कोई मुझे ये पूछ ले कि भाई रेडियो एक्टिव डेटिंग कैसे होती है, तो मैं उसको प्रोसेस नहीं बता सकता, या मुझे कोई बताएगा कि जेनेटिक एवोल्यूशन कितने टाइप्स की हैं, मैं नहीं बता सकता। मैं एक एक्सपर्ट की जो ओपिनियन है, जो 97% जो आपने शेयर किया था लिंक, मैं कहता हूँ कि ये साइंस का इजमा है। उसी तरह जैसे हम कहते हैं कि मुसलमान आलमों का इजमा है, मुसलमान क्लासिकल का इजमा है, हम यानी कि मैं तो रिलीजन में भी अपनी इंटरप्रिटेशन नहीं देता, मैं वही इंटरप्रिटेशन देता हूँ जो कहा। तो ये एक हम्बल पोजीशन है, क्योंकि ऑब्वियसली आप उसको कह सकते हैं कि लैक ऑफ क्रेडेंशियल्स है, लेकिन आपकी जो जिस डिटेल में आप जाते हैं, आप जरा थोड़ा सा बताएं कि आपने इतनी डिटेल में डिबेट में गए, पहले तो ये बताएं आप कैसा महसूस कर रहे हैं, आपको फीडबैक कैसा नजर आ रहा है?
मुझे फीडबैक तो बड़ा अच्छा नजर आ रहा है। मुझे बड़े मैसेजेस आए हैं फेसबुक पे और Twitter के ऊपर भी कि जी ये एंगल हमें नहीं पता था, ठीक है। और आ, मैं तो ये बात करता रहा हूँ, जिन लोगों ने मेरी पहले स्ट्रीम्स देखी हैं कि गालिब एवोल्यूशन पे क्या बात करता है उनको ये पता है। और ज़ाहिर बात है कि एक लिमिटेड सा टाइम था, बहुत सी बातें ऐसी हैं कि जितना मेरी ख्वाहिश थी मैं क्लैरिटी से बताऊं, मैं बता भी नहीं सका, ठीक है। और अभी मैं एक स्ट्रीम करूंगा जिसमें मैं म्यूटेशन क्या होती है और कितनी किस्म की होती है, क्योंकि काफ़ी जो है मुझे ये देखने में आया कि अभी कैसर साहब भी मेरे जवाब दे रहे थे, कल मैंने उनकी वो देखी तो कैसर साहब सारा मुझे स्ट्रॉमैन कर रहे हैं और कैसर साहब ये कह रहे हैं कि गालिब को ये नहीं पता कि तेईस क्रोमोसोम नहीं होते, तेईस क्रोमोसोम पेयर्स होते हैं। तो <laughs> मुझे इस बात पे हंसी आ रही थी कि कैसर साहब मुझे क्रिटिसाइज भी उन बातों पे कर रहे हैं जो कि जो कि
वो कैसर साहब ये भी कैसर साहब ये भी कह रहे हैं <laughs> कैसर साहब ये भी कह कैसर साहब ये भी कह रहे हैं कि आप समझते हैं कि इंसान चिंपैंजी से इवॉल्व हुआ है।
हाँ मतलब ऐसे इस तरह से मुझे स्ट्रॉमैन कर रहे हैं कैसर साहब के पास असल में कोई असल बात नहीं है, इसलिए वो मुझ मेरे ऊपर झूठे इल्जाम लगा लगा के और उसको वो जो है ना उसके जवाब दे रहे हैं, अपने झूठे इल्जामों का जवाब दे रहे हैं, मेरी बातों का जवाब कैसर साहब ने कोई भी नहीं दिया। तो साइंस कहानी पे एक स्ट्रीम होने वाली है जिसके अंदर मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि म्यूटेशन क्या, ठीक है, म्यूटेशन कितनी किस्म की होती है। कैसर साहब सिर्फ एक बात कर रहे थे पॉइंट म्यूटेशन की, मगर मैं इन्वर्जन बता रहा था, फ्यूजन बता रहा था। अगर इन्वर्जन एक न्यूक्लियो एक अगर अगर पॉइंट म्यूटेशन एक न्यूक्लियोटाइड पेयर का चेंज होना है तो इन्वर्जन जो है वो समझ लें कि अगर एक न्यूक्लियोटाइड पेयर का चेंज होना हम एक म्यूटेशन मान लें तो इन्वर्जन जो है ना वो एक ही वक्त में लाखों पेयर चेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो कैसर साहब ये समझ रहे हैं कि, और कैसर साहब जो स्टैटिस्टिक्स दिखा रहे थे कि जी म्यूटेशन इतनी मुश्किल है, मगर मसला ये है कि वो जो स्टैटिस्टिक्स वो दिखा रहे थे वो पॉइंट म्यूटेशन के बारे में भी मिसलीडिंग है, जो कि मैं बता दूंगा कि कैसे मिसलीडिंग है। दूसरी बात यह है कि कैसर साहब को यहाँ तो पता भी नहीं था, दूसरी बात यह है कि अगर पता था तो वो झूठ बोल रहे थे या मिसलीड कर रहे थे जानबूझ के कि म्यूटेशन, पॉइंट म्यूटेशन तो एक छोटा सा फैक्टर है जो कि मैंने बार बार एम्फसाइज भी किया था, मगर कैसर साहब क्योंकि उन्होंने वही बात सुननी है जो उनको उनके कानों को अच्छी लगती है। तो म्यूटेशन तो बहुत बड़ी बड़ी होती है, जैसे कि फ्यूजन वाली म्यूटेशन जो है इसको आप समझ लें कि शायद कोई लाखों या करोड़ों बेस पेयर्स की म्यूटेशन होगी फ्यूजन वाली, या इन्वर्जन वाली भी इस तरह की होती है। तो ये मैं सारा बताऊंगा कि पॉइंट म्यूटेशन क्या होती है, इन्वर्जन क्या होती है, फ्यूजन क्या होती है, फिशन क्या होती है। मैंने थोड़ा सा इसको टच किया था, मगर मैं एक साइंस कहानी पे करूंगा, जिस जिसने नहीं किया अभी तक साइंस कहानी का जो चैनल है उसका लिंक हम दे देंगे, आप जरूर जाइए। और इस वीक में या अगले वीक के अंदर, इस वीक में संडे को या अगले वीक में मंडे को किसी दिन मैं जो हूँ एक स्ट्रीम करने जा रहा हूँ जिसमें मैं सही तरीके से बताऊंगा म्यूटेशन क्या होती है और कैसे होती है। फिर कैसर साहब को ये एतराज था कि जी आप फॉसिल्स पे क्यों बात नहीं कर रहे, तो यार बात यह है कि ये इसी तरह की बात है कि आप गन फाइट में चमचा लें और फिर आप आप आगे मुझे कहें कि आप क्यों चमचे से नहीं लड़ रहे, ठीक है।
हाँ ये मैं पूछने लगा था।
तो ये बिल्कुल कैसर साहब गन फाइट में चमचा ले आए थे, और भाई आपको किसने कहा था कि आप गन ना लेके आए। और यही बातें हैं बस, और क्या बाकी मैं बताता जाऊंगा आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि मैं तो इस इस असल में मैं इस डिबेट को हारिस ये समझता हूं कि लोगों में एक क्यूरियोसिटी डेवलप करना मेरा काम था सिर्फ, जो कि मैं समझता हूं कि हो गया है।
तजस्सुस।
बाकी कैसर साहब जो मर्जी बातें करते हैं वो उनकी मर्जी है। इवन मैं तो उनके डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की भी रिस्पेक्ट करता हूं, मैं ये नहीं कहता कि उनका हक है, वो कर सकते हैं।
इस
बाकी बातें हैं कि वो आप लोगों के सामने आती रहेंगी, जो जो लोग मेरे चैनल पे बात करते रहे हैं, देखते रहे हैं, उनको भी पता है कि मेरे एवोल्यूशन के बारे में क्या है व्यूज। फिर उन्होंने कहा कि जी फिर हारिस ह्यूमन एवोल्यूशन में कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन की बात उन्होंने कर दी। अगर वो मेरे साथ जनरल एवोल्यूशन पे बात करते जो कि मैंने उन्हें कहा था, तो मैं जरूर कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन का प्रॉपर जवाब उनको उसी स्ट्रीम में दे देता, उसी उसी डिबेट में देता। मगर सारी बात है कि मैं कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन को उधर क्यों डिस्कस करूंगा, मैं तो सिर्फ ये एस्टैब्लिश कर रहा था कि इंसान और चिंपैंजी जेनेटिकली रिलेटेड हैं, इन दोनों का एक कॉमन एंसेस्टर था एंशिएंट पास्ट के अंदर, और अगर हम उसे एस्टैब्लिश कर देंगे तो हमें ये समझ आ जाएगी कि इंसान इवॉल्व हुआ है। बस मेरा इतना सा मकसद था, बाकी और बातें।
मेरा इस पे क्वेश्चन एक है कि जो आई मीन ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे खुद मुझे इस आर्गुमेंट का तो पता था, लेकिन मुझे इसकी स्ट्रेंथ का अंदाज़ा आपकी डिबेट में हुआ था कि जब ये पॉइंट जो क्रोमोसोम की जो टू ए और टू बी की जो फ्यूजन हुई है, ये वाकई, और उसके आगे जो आपने वो 52 के आगे कितने जीरोस लगा दिए कि इसकी और कोई एक्सप्लेनेशन है ही नहीं अदर देन द फैक्ट कि इट हैज फ्यूज्ड, यानी ये पहले अलहदा थे और ये फ्यूज हुए हैं, इसके अलावा और कोई एक्सप्लेनेशन हो ही नहीं सकती।
हाँ। फ्यूजन है। हाँ, कोई और नहीं।
तो जब हम ये कैसर साहब या इन जैसे लोगों से पूछते हैं कि इसकी एक्सप्लेनेशन फिर दें, तो वो आगे से कहते हैं कि नहीं ये तो वो बताएं। आपको जब हमने बता दिया, जब जब हमसे मुराद साइंसदानों ने जब आपको बता दिया कि इसका मतलब ये है, यानी ये ऐसे है कि आपकी डिटेक्टिव की कोई डिटेक्टिव किसी जाए वकूआ पे जाता है, वो कहता है कि आपका हमने बाल देखा है, आपका डीएनए देखा है, आपका थूक देखा है, आपका फिंगरप्रिंट देखा है, इससे हमने ये अखज़ किया है, जिसको ये कहानी कह रहे हैं, इससे हमने ये अखज़ किया है कि आप वहां पर मौजूद थे जहां पर आपको मौजूद नहीं होना चाहिए था और आप कातिल हैं। उसने आंखों, इसका मतलब ये, इसका मतलब ये तो नहीं है कि मेरा बाल उधर है तो इसका मतलब मैंने छुरा भी घोंपा होगा। ये इन्फर ही किया जाता है, साइंस में इन्फर ही होता है।
नहीं, मगर हारिस वो भी बड़ा आसान है। अभी जैसे आ, बात यह है कि क्रोमोसोम टू की फ्यूजन का एविडेंस मोर देन इनफ है, जिस पर साइंटिस्ट अच्छे तरीके से एग्री हैं, और लॉजिकली अगर वो किसी को समझाया जाए तो बड़े अच्छे तरीके से समझ आ जाता है। आज हमारे पास टाइम होगा, मैं बिल्कुल समझा दूंगा कि कैसे हुआ ये, अगर अगर आज, वरना म्यूटेशन वाली एपिसोड जो मैंने करनी है साइंस कहानी पे, उसमें मैं क्रोमोसोम टू की फ्यूजन को, क्योंकि उधर टू एंड फोर्थ काफी ज्यादा था, बार बार मुझे दस मिनट मिल रहे हैं, फिर आधा घंटा पहले वाले आधे घंटे में जारी बात है, फिर दस दस मिनट मुझे मिले, तो मैंने अपने टॉपिक को ऑर्गेनाइज किया हुआ था कि मैंने किस तरह उसे प्रेजेंट करना है, उन्होंने बता दी सारी बात। मगर जारी बात है जिसको क्लैरिटी चाहिए वो मैं दोबारा भी बता दूंगा, और ये ऐसा टॉपिक है कि बड़े आराम से इसके ऊपर मैं आपको सारे बार बार होता रहेगा, इसमें कोई ऐसी बात नहीं।
और दूसरी बात, बार बार होता रहेगा और आपने इसके ऊपर कोई और रिसेंट टाइम्स में सुना आपने कोई दस के करीब किताबें भी पढ़ डाली हैं जेनेटिक्स के ऊपर और <laughs> एवोल्यूशन के ऊपर, तो I am sure कि आपके पास
हाँ सर मैं पढ़ता तो रहता ही हूँ, आपको पता है मैं पढ़ता तो रहता ही हूँ, आपको पता ही है हर वक्त।
हाँ
ये देखें, ये ठीक है, ये किंडल है, सही है, जो कि हर वक्त चलती रहती है।
ये किंडल, हाँ
लोगों का इस बात पे एतराज होता है, आज किताबें पढ़ के आप बातें कर रहे हैं, तो भाई किताबें पढ़ के ही हर कोई बातें करता है। मैं लैब में तो नहीं घुसूंगा।
और पता चल जाता, और पता चल जाता है कि जब कोई, क्योंकि कैसर साहब ने कोटेशंस रखे हुए थे सर्टेन साइंटिस्ट के एज दो कि वो आर्ग्यूमेंट है, और इवन उन लोगों में से भी और वो भी आधे मिसलीडिंग थे, और वो साइंटिस्ट खुद भी मानते हैं एवोल्यूशन को।
हाँ हाँ हाँ, वो भी मिसलीडिंग थे, वो भी मिसलीडिंग थे, हाँ हाँ हाँ
वो एक प्रॉब्लम है, यानी अगर आप केस में पूछें कि ये जी कत्ल में एक क्लू है जो हम, जिसकी सेंस नहीं बन रही, लेकिन हम ये मानते हैं कि पर्सन ए ने ही कत्ल किया है क्योंकि उसका फिंगरप्रिंट और डीएनए इस चीज की गवाही देते हैं, लेकिन एक हमें पहेली है जो हम इस सॉल्व नहीं कर पा रहे। तो उसका मतलब एक छोटी पहेली का मतलब ये नहीं कि पूरी की पूरी थ्योरी गलत होती है। तो ये कैसर साहब और ये इस तरह के जितने भी जो ये जो ये न्यू इंटेलिजेंट डिजाइन लोग हैं,
हारिस एक बड़ा बड़ी बात की बार बार कि जी रैंडम म्यूटेशन नहीं होती। अगर रैंडम म्यूटेशन नहीं होती ना तो डीएनए प्रोफाइलिंग जो है ना वो मिथ है। फिर आपकी पाकिस्तान की कोर्ट भी इसको मानती है, क्योंकि हर इंसान के और दूसरे इंसान के दरमियान म्यूटेशंस की वजह से ही आप में और मुझ में डिफरेंस है। हारिस, आप में और आपके फादर में और आप में और आपकी मदर में और मुझ में, मेरे फादर में और मेरी मदर में डिफरेंस है। अगर म्यूटेशंस ना होती ना तो हम ये फिंगरप्रिंट ही ना कर पाते कि गालिब कौन है डीएनए से और आप कौन है। ठीक है, आज रेप केसेस में भी पाकिस्तानी जैनब का रेप केस हुआ जो, उसके अंदर फिंगरप्रिंट क्यों, जेनेटिक फिंगरप्रिंट क्यों मान लिया? क्योंकि वो पॉइंट म्यूटेशन की वजह से ही होता है। और पॉइंट म्यूटे एक अगर पॉइंट म्यूटेशन होना तो उसकी वजह से बंदा आइडेंटिफाई नहीं हो सकता। कई पॉइंट म्यूटेशन होती हैं जिनकी हम बात करेंगे आगे कि कैसे हैं, और मैं बताऊंगा सारा। अगर आप ये समझते हैं कि जो मैंने एविडेंस दिया डीएनए का ह्यूमन एवोल्यूशन के लिए वो गलत है, तो फिर ये याद रखें कि आप कभी भी डॉक्टर के पास जाके ये नहीं कह सकते मेरा बच्चा मुझे शक है, मुझे दे दें डीएनए टेस्ट मैंने कराना, ठीक है। आप कह ही नहीं सकते, कोई भी ये नहीं आइडेंटिफाई कर सकता कि जो स्पर्म किसी औरत के अंदर होता है रेप की वजह से, उसको उसका अगर डीएनए टेस्ट किया जाए तो रेपिस्ट का पता फिर नहीं लग सकता अगर ये स्टडीज गलत है। भाई फिर ये आपको बताएंगे हम कि कैसे हैं। बहुत अभी अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी देखें कि डीएनए एविडेंस किस तरह से मैं सारे का सारा आप लोगों के सामने रखूंगा आहिस्ता आहिस्ता। तो जिसने भी साइंस कहानी सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें, और मेरे चैनल पे भी बात होती रहेगी, हारिस के पास भी मैं अक्सर आता रहता हूँ, और हारिस और मैं ये बातें आपसे बार बार करते रहेंगे। ये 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 मटेरियल अभी तक पाकिस्तान की यूट्यूब पे किसी ने सामने नहीं लाया हमारे अलावा, ठीक है। और हम ये लाते रहेंगे, बार बार आपको याद दिलाएंगे कि डीएनए क्या करता है, ठीक है। ये बातें आपको बार बार करेंगे।
मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे पेपैल या Patron पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।